ये कल जो पुलिस ने यहाँ पे बरबरता करी है जो पुलिस ने इंसा करी है और जो पुलिस ने लाठी चार्ज किया यहाँ ढाई तीन गण्ते तक ही यह देखो यह आशू गैस के गोड़े तो लाइसन्स भी रद होना चाहिए जेड भी होनी चाहिए और जुर्माना भी लगना चाहिए क्योंकि MSP किसान का अधिकार है और वो उसकी लाइफ लाइफ लाइन है नमस्कार मैं हुए जबार द्वाज और आप इसमें ग्राउंड मीडिया देख रहे हैं साथियो किसान आदोलन से जुड़ी तमाम तस्वीरे लगाता है हम आपके सामने लेकर क्या आने लग रहे हैं भी फिलाल खेड़ी चोपटा इस वक्त हमारी टिम यहां मौजूद और कल कि जो तमाम तस्वीरे यानि कि टकराव और जो पत्थराओ जो हुआ था वो भी हमने आपको दिखाई तो और किसानों ने ऐलान किया था कि कल हम खनोरी बोर्डर के उपर जाकर के जो पंजाब की दर्व जो किसान जो जट्थे बंदिया बैठी हैं उनकी साहिता करेंगे द तरवी आजाद इस वक्त हमारे साथ मौजूद है बारत्य किसान यूनियन हर्याना के अध्यक से तेरा महिने जिस टाइम पर किसान आंदोलन चला था उस टाइम पर भी वो तमाम तस्वीरे हमने आपको दिखाई दी सबसे पहले तरवी आजाद वाई-ग्राउंड मीड़ा हो सकता है कोई कह रहा है कि वीडियो सो से बड़ी बड़ी फंडिंग आती है इसलिए वहां बैठे हैं आपको क्या लगता है देखिए हम यह कहेंगे कि जो प्रधान मंत्री मोदी के भासन है 2014 तक के और जो बीजेपी के घोशना पत्र है उसमें जो किसानों की मांग है और जो देश से किये हुए वादे हैं वो वादे लागू कर दो प्रधान मंत्री की खुद की कही हुई बात चै वो रोजगार की हो चै वो MSP गारंटी की हो चै वो किसान की करज मुक्ती की हो और जो संयूक्त किसान मोर्चा से भारत सरकार ने 9 दिसंबर 2021 को वादे किये थे चै वो मांगो वो हमारी माल लो बस हमारी इतनी सी बात है उसको सरकार पूरा कर दे हमें कोई मतलब नहीं है राजनिती से ना हमारा कोई दूसरा एजंडा है सरकार मांग मानने की बजाए और हमें दूसरे मुद्दों में उर जाने की कोशिस कर रही है और ये पूरा देश उसमें भी सरकार के सारे सडियन तर फेल हुए तमाम जगे पे आंदोलन चलते हैं सरकार को हारना पड़ता है सरकार चाहे जो भी कहे लेकिन किसान केवल और केवल अपने हके लिए लड़ रहा है वो केवल और केवल मांग कर रहा है 60 साल के बाद पेंसन की 10,000 रुपे किसान मजदूर को पेंसन मिले वो मांग कर रहा है स्वामिनाथन आयोग की रिपोर्ट के अनुसार C2 प्लस 50 के फार्मूले से उपज कादाम मिले और देश के किसानों का करज माप हो जब अडानी का, अमबानी का आप 13,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 पी नहीं देंगे तो ये किसान के साथ जुलम और जाती है और जब तक किसानों की मांग पूरी नहीं होगी तब तक किसानों का संघर्स और आंदोलन चलता रहेगा लेकिन केंदर के मंतरी कह रहे हैं कि किसानों के लिए बड़ा उफर हमने दिया था वो कह रहे हैं कि पांच फसुले के उपर MSP वोभी जो सरकारी अजनसिया दो जनसी उनके अंतरकत कॉंट्रेक्ट बेस पर पात साल के लिए देने तो लग रहे हैं देखिए हम MSP मांग रहें C2 प्लस 50 के फार्मूले के अनुसार उस अनुसार गेउं का रेट 3150 रुपे बनता है आप यह देखिए आजादी के बाद करमचारियों की अधिकारियों की तनखा कितनी बड़ी MPMLA की तनखा कितनी बड़ी और किसान के अनाज की कीमत कितनी बड़ी दूसरी बात वो कह रहे है कि जो किसान गेउं और धान की खेती छोड़ करके जो ये 5 फसले लगाएगा उसमें कपास भी है उसमें मक्का भी है उसमें अरर भी है उडद भी है उसमें उनको हम 5 साल की टोटल उपज की खरीद करेंगे लेकिन वो तो A2 के फार्मुले से करना चाते हैं जो किसान पहले से धान और गेउं की खेती छोड़ करके ये 5 फसले लगा रहा है उसकी भी कोई गारंटी ने सरकार कर ये सारा रिकोर्ड हमारे पास है जो गेऊं और धान की खेती छोड़ करके ये पांच फसलों की खेती करेगा उसमें हम पांच साल की गारंटी देंगे हम मांगिये कर रहे हमें पांच साल की गारंटी नहीं चाहिए हमें 23 फसलों के उपर रभी और खरीब की 23 फसलों के उपर हमें MSP की गारंटी चाहिए हर चीज MRP पे बिखती है मीनिमम सपोर्ट प्राइज किसान मांग रहा है आप बजार में पैन भी लेने जाते हैं उसके उपर MRP लिखा होता है और किसान क्या मांग रहा है MSP ताकि MSP फिक्स हो जाए तो किसान की आय सुनिस्चित हो जाएगी और ये खेती किसानी बचती रहेगी नहीं तो सरकार का ये जो प्रष्ताव आया था ये एक तरह से पंजाब को रिश्वत के तोर पे दिया गया था और संयूक किसान मोर्चा ने इसका खंडन किया और ऐसे प्रष्ताओं को हम किसी भी किमत पे नहीं मानेंगे हमें चाहिए MSP का गारंटी कानून किसान की उपज अगर MSP से कम बिके तो लाइसंस भी रद होना चाहिए जेड भी होनी चाहिए और जुर्माना भी लगना चाहिए क्योंकि MSP किसान का अधिकार है और वो उसकी लाइफ लाइफ लाइन है जी अच्छा दिल्ली कूच की बात लगातार किसानों के दुवारा कही जा रही है उसी तरफ से हर्याना के मुख्यमंद्री मनोरलाल खटर का भी ये बयान सामने आने लग रहा है कि ये जी किसानों ने प्रोटेस्ट करना ये दिल्ली कूच करना दिल्ली जाना है ये दिधरना देना है तो आप अपनी गाडियों बैठ करके या फिर रेल में बैठ करके बस में बैठ करके जा सकते, ट्रैलियों में हतियार लेकर के क्या करेंगे, क्यूं जाएंगे और नहीं जाने देंगे पहली बात तो हम कोई हतियार नहीं रखते हैं, हम तो एक डंडा जरूर रखते हैं और वो भी जंडा लगाने के लिए, हम कोण से हतियार रखते हैं आज दूसरी बात सरकार जिम्मेवारी ले ले की वही है आजारों लाखों जो किसान आएंगे इनकी सोन की इनकी खाणा खाण की इनके लंगर पाणी की या तो प्रदानमंत्री ये कह दे कि वही किसान दिल्ली में आया है और वही किसान की सेवा हम बटेउ की डाल करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं हम बिना ट्राली भी चले जावांगे ठीक है और ये ट्राली तो सोणे के लिए है रिसी में मारा लंगर का समान है और ही सफारी कित लिआ वा अमें किसान कट टेक्ट ट्राली पाओगा तो जाए बीजेपी बीजेपी जो है बीजेपी वाड़े अगर आम न बटेव माने हो और बटेवा की डाल सेवा करें हो तो आम भीना जो है टेक्ट ट्राली कवि चले जाओंगे कर लेंगे वरोषा जी अचा खनोरी बोर्डर की बात करें पर सम्भू बोर्डर की बात करें पूरे देश की नजर उन बोर्डर के उपर बनी हुई है बलकि एक तेईस साल के किसान की साथ यह कल जो पुलीस ने यहां पे बरबरता करी है जो पुलीस ने इनसा करी है और जो पुलीस ने लाटी चार्ज किया यहां ढाही तीन घंटे तक यह देखो यह आसू गैस के गोड़े आजे यो लाग जया किसे का सरीर पे किसे का आख पे किसे के मात्ठ पे तो आप समझ सकते हो क्या आलत होगी यह एक गर में यह उद्र जो है एक मकान है यह उनके गर पे पुलीस ने जो है यह आशू गैस का गोडा छोड़ आरे यो कितने बोर का यह बारा यह आप देख लो य यह अर्कत है यानि कि अर्याना का मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री बनके काम नहीं कर रहा है वो सेना का कमांडर बनके काम कर रहा है और उसने अर्याना में युद जैसी स्थिती बना दिये लेकिन खटर को हम यह कहना चाहते हैं यह इस तरह के काम जो आप कर रहे हो यह बरदा कोई पंजाब की जट्थेबं दिया है उन्होंने का था कि हम दिल्ली कूच करेंगे लेकिन सुख्तकिश्वान मौजचा ने मना कर दिया था कि हमारी कौल नहीं है तेरा फरूरी से लेकर के आज तक जो जथेबंदिया हर्याना पंजाब खनोरी बोर्डर की बात करें यह संभू बोर्डर की बात करें वह कि वहीं बिल्कि परसाषन और साषन की तरफ से का जा रहा हम इनको नहीं जाने देंगे बल्कि एक नोजवान जो सुब करना थे 23 साल क उनकी तो वहाँ साधत भी हो गई है क्या करना चाहेंगे सुन्त किसान मोर्चा ने मना किया कि हमारी कौल नहीं है उस तरब की जथेबंदी कह रही है कि हमारा S.K.M. जो है वो गहर राजनीतिक है जो S.K.M. जो सुन्त किसान मोर्चा जो बना गा था जिसने दिल्ली के आंदोलन को जीता और केंदर की सरकार को अराने का काम किया परदान मंत्री के घुटने टिकवाए कुछ भाईयों ने कुछ आरोप लगा करके वो संयूक्त किसान मोर्चा से अलग हो गे आलांकी वो अपने आरोपों को साबीत नहीं कर पाए उन्होंने अपना अलग SKM Non Political बना लिया लेकिन संयूक्त किसान मोर्चा संगठी थे और बैतर होता कि दिल्ली कूच की कोल संयूक्त किसान मोर्चा के नेतरतों में सारे संगठन और नेता मिल करके देते या सबसे वो भाई सला मसुरा करते वो तो उनकी समझ थी कि उन्होंने किसी से बात नहीं की और उन्होंने इतनी बड़ी कोल दे दी लेकिन अगर बातसीत करके कोल देते तो ये मैं आपको दावे के साथ कहता हूँ तेरा फरवरी को ही खन्नोरी और संभू बोडर तूटते और किसान जो है वो दिल्ली कूछ करता लेकिन संयूक किसान मोरचा की अभी मीटिंग हुई 22 तारीक को तो संयूक किसान मोरचा ने एक 6 सदश्यों की एक कमेटी बढाई है जो पूरों में सकेम के सदश्य रहे उनको जोडने के लिए और एकता बनाने के लिए दूसरी बात किसान किसान है मूमेंट कोई भी करे लेकिन किसान के साथ जुलम और जात्ती होगी तो हम किसान से दूर भी नहीं है दिल्ली अमारे से कोई दूर भी नहीं है फिर हम सारे एक मुठी में बंद हो करके लड़ेंगे और संयूक्त किसान मोर्चा लगातार जो एक 23 साल के नोजवान सुब करण की जिस तरीके से मोत हुई आज इतने दिन बीच जाने के बाद भी पोस्ट मार्टम नहीं हुआ हरिया हर्याना की सीमा में हर्याना पुलिस ने उसके उपर हमला किया है और गोली के निसान आपने देखे हैं कि 12 बोर की गन के निसान जो है उसके सरीर पे मिले आज तक अंतिम संसकार नहीं हो पाया है डेड बोडी पंजाब में रखी हुई है उसके बाउजूद केंदर की सरकार जो समवेदन हिंता अपरा रही है बही किसान जब दिल्ली जाना चारा आप उसको दिल्ली जाने दो और आप दिल्ली नहीं जाने देना चारे तो किसानों की मांग माल लो दिल्ली किसी के बाप की बपोती थोड़ी है दिल्ली देश की राजदानी है और हम दिल्ली जाना औ तोड़ना यहां कल जो गटना करम हुआ आप पुलिस से पूछिए कि किसानों के अंदर ताकत क्या है वो मार भी सेन करेंगे और स्यानती से पुलिस को पीछे भी अटाएंगे यहां से पुलिस दमदवा करके भागी है यह बैरीकेटिंग तोड़ना कोई बड़ी बात नहीं ह और दिली कोई देशके किसानों से दूर नहीं है जुलम और ज्यात्थी यह दिखाती है कि आज मुक्हेमंत्री खट्रड जनरल डाएर बढ़ करके काम कर रहे हैं और वो दिन दूर नहीं है जब उनकी ताबूत में किसान किल्ठोगने का काम करेगा कल की कौल दी गई थी यहां से कि हम खनौरी बोर्डर के उपर जाएंगे अब आगे की क्या रनी नेती है क्या प्लान है क्योंकि कल तो रोक दिये गई हैं सभी के सभी किसान यही पर देखिए यहां भी शांती पिर यह तरीके से धरना चलेगा 17 जो किसान गिर्फप्तार किये थे वो किसानों की ताकत थी जिला प्रसासन अहीटने टेक के 17 किसानों को रिहा किया अभी यह शांती पिर यह तरीके से अंदोलन चलता रहेगा यहां की जो कमेटी है वो आगे का निरने लेती रहेगी और सयूक किसान मोर्चा ने 14 मार्च को दिल्ली चलो का हवान रामलिला मैदान में किया है उसकी तयारियां भी सब जोर सोर तरीके से करेंगे और ये आपको वादा है दिल्ली देश की राजदानी है दिल्ली देश का दिल है और किसान इस देश की आत्मा है हम दिल्ली जरूर जाएंगे किसी के बाप में इम्मत नहीं है हमें दिल्ली जाने से कोई रोक दे जी चलो भी फिलाल वीडियो आपने देख लिए युवा किसान नेता रवी आजाद इस वक्त तमारे साथ मुझूद थे